तो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और स्वागत है आप सभी का फिर से बहुत ही कमाल के वीडियोस में। अगर दोस्तों आप भी फ़ोनपे एप्लीकेशन का इस्तेमाल करना चाहते हो, अगर आपने फ़ोनपे एप्लीकेशन में अपना अकाउंट क्रिएट कर लिया है, अब उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर अपना Bank Account link करना चाहते हो तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हो, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को पूरा प्रॉपर तरीका बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप फ़ोनपे एप्लीकेशन में अपना Bank Account link कर सकते हो। ठीक है, चलिए बिना देर के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप सभी को पूरा स्टेप बाय स्टेप बताते हैं कि किस तरीके से फ़ोनपे एप्लीकेशन में अपना बैंक आप लिंक कर सकते हो, किस तरीके से आप अपना बैंक ऐड कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को यहाँ से करते हैं स्टार्ट। तो देखो, अगर आपने फ़ोनपे एप्लीकेशन में अपना अकाउंट क्रिएट कर लिया है, अब उसके बाद दोस्तों अगर आप फ़ोनपे एप्लीकेशन का प्रॉपर तरीके से यूज़ करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर अपना एक बैंक लिंक कर लेना है, ऐड कर लेना है और उसके बाद आप बहुत ही आसान तरीके से इस फ़ोनपे एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर सकते हो। फ़ोनपे एप्लीकेशन के जरिए आप किसी को पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हो, मोबाइल रिचार्ज कर सकते हो, अपने बिजली बिल का रिचार्ज कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए अब जानते हैं कि किस तरीके से आप फ़ोनपे एप्लीकेशन में अपना बैंक लिंक कर पाओगे। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप बैंक लिंक करना चाहते हो तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में फ़ोनपे एप्लीकेशन को ओपन करना है। यहाँ पर मैंने इस एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। अब ओपन करने पर आपको इस एप्लीकेशन का होम इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, जहाँ से आपको transfer money, recharge and pay bills ये सारे ऑप्शन मिलते हैं और नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो और भी बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ से आपको ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है, ठीक है, ध्यान से देखते जाओ। सबसे पहले आपको कॉर्नर के साइड में एक प्रोफाइल का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पर क्लिक करना। ओके, अब जैसे प्रोफाइल पर क्लिक करोगे आपके सामने नेक्स्ट पेज आ जाता है प्रोफाइल एंड पेमेंट्स का। ठीक है, सबसे पहले आपको अपना प्रोफाइल देखने को मिलेगा एंड उसके बाद पेमेंट मोड्स जो भी है वो आप यहाँ से चेक कर सकते हो, जैसे कि bank accounts, debit, credit card, उसके बाद PhonePe wallet, PhonePe gift card, ये सारे आपको यहाँ पर पेमेंट मोड्स देखने को मिल जाते हैं। अब यहाँ पर बैंक लिंक करने के लिए नीचे की साइड में एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा बैंक अकाउंट्स का, इस पर क्लिक करो। अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, अगर आपने पहले से कोई भी बैंक यहाँ पर लिंक कर रखा है तो वो बैंक आपको देखने को मिल जाएगा। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो, ऑलरेडी यहाँ पर मैंने दो बैंक को लिंक कर रखा है। अब चलिए, अगर आप यहाँ पर फर्स्ट टाइम आते हो तो आपको किस तरीके से बैंक लिंक करना है, तो इसके लिए नीचे के साइड में एक ऑप्शन आप सभी को दिख रहा होगा ऐड न्यू Bank Account, इस पर क्लिक करो। अब इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज आ जाता है add bank account link to आपका जो भी नंबर है वो, ठीक है। अब यहाँ से नीचे के साइड स्क्रॉल डाउन करते हैं तो आपको काफ़ी सारे बैंक्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। फिर एग्जांपल के लिए यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो, मैंने यहाँ पर आप सभी को दिखा दिया है कि सारा का सारा बैंक्स आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करने पर देखने को मिल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर आप चाहो तो यहाँ पर आप सर्च बार पर क्लिक करके ईजिली अपना बैंक फाइंड कर पाओगे। कई बार ऐसा होता है कि आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करते करते आपको अपना बैंक जो वो देखने को नहीं मिलता है या फिर आप अपना बैंक यहाँ से ढूंढ नहीं पाते हो। ठीक है, तो इसके लिए यहाँ पर आप सर्च बार पर क्लिक करके ईजिली आप अपना बैंक यहाँ से फाइंड कर पाओगे। तो चलिए यहाँ पर मैं सबसे पहले अपना बैंक यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक यहाँ पर है और यहाँ पर मैं इस बैंक को सिलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, अब जैसे मैंने यहाँ पर अपना बैंक सेलेक्ट किया है, पूरी तरीके से यहाँ पर जो बैंक है वो यहाँ पर ऐड हो चुका है। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो अकाउंट एडेड।
अब जैसे दोस्तों आप यहाँ पर अपना बैंक ऐड करोगे तो सक्सेसफुल आपका जो बैंक है वो तो यहाँ पर ऐड हो ही जाएगा, बट यहाँ पर मेन काम हो जाता है यूपीआई पिन जनरेट करने का। अब यूपीआई पिन जनरेट करने के लिए यहाँ से आपको सेट यूपीआई पिन पहले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर रीसेट यूपीआई पिन आ रहा है क्योंकि मैंने पहले से अपना यूपीआई पिन बना रखा है, ठीक है। अब जैसे आप सेट यूपीआई पिन पर क्लिक करोगे, अब उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको एक पेज मिल जाता है वेरीफाइड डेबिट कार्ड डिटेल्स, यानी कि दोस्तों आपके पास जिस बैंक का अकाउंट है उसका जो डेबिट कार्ड है यानी कि एटीएम कार्ड है उसका डिटेल आपको यहाँ पर इंटर करना होगा। उसके बाद ही यहाँ पर ये वेरीफाई होगा। तो सबसे पहले यहाँ से दोस्तों आपको करना क्या है, enter the last six digit of card number, यानी कि आपको अपने एटीएम कार्ड का लास्ट का छः नंबर आपको इंटर करना है। एंड नीचे की साइड में यहाँ पर आपको डालना है एक्सपायरी डेट, जहाँ पर सबसे पहले आपको मंथ डालना है एंड उसके बाद ईयर आपको इंटर करना है। और जैसे आप यहाँ पर अपना डिटेल फिलअप कर लोगे उसके बाद आपको यहाँ पर कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको क्या करना है, जैसे आप यहाँ पर अपना डिटेल ऐड कर दोगे उसके बाद आपको अपना यूपीआई पिन यहाँ से जनरेट कर लेना है। और जैसे आप अपने यहाँ से यूपीआई पिन जनरेट कर लोगे उसके बाद आपका जो बैंक है आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना बैंक लिंक कर लेता हूँ। अभी जैसे कि दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर मेरा बैंक आ चुका है, ठीक है। पहले यहाँ पर दो बैंक आप सभी को देखने को मिल रहे थे, अब यहाँ पर तीसरा बैंक यहाँ पर मैंने ऐड कर लिया है। तो इस तरीके से आप फ़ोनपे एप्लीकेशन में अपना बैंक ऐड कर सकते हो और इस बैंक के जरिए आप फ़ोनपे एप्लीकेशन से ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हो, बिल रिचार्ज कर सकते हो, अपने मोबाइल फ़ोन का रिचार्ज ईजिली यहाँ से कर सकते हो। I hope आप लोगों को ये सारी बात समझ में आ गई होगी एंड उम्मीद है आप सीख चुके होंगे कि फ़ोनपे एप्लीकेशन में अपना Bank Account kaise link किया जाता है। वीडियो यूज़फुल लगी हो तो लाइक ज़रूर से करना, साथ ही साथ चैनल पर ना हो तो सब्सक्राइब करके साथ में दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के नोटिफिकेशन पर ज़रूर से सेट कर लेना ताकि हर एक आने वाली यूज़फुल वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो मिलते कुछ ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के साथ, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।